तो बच्चों अब ये क्वेश्चन है ट्वेंटी वन क्वेश्चन और ये काफ़ी इजी क्वेश्चन है बच्चों, देखते हैं इसको। At a point on a level ground the angle of elevation of a vertical tower is to be such that its tangent is five by twelve. On walking one ninety two metre towards the tower the tangent of a angle is found to be three by four. Find the height of a tower. तो बच्चों सबसे पहले मैं एक टावर बनाता हूँ, है ना। तो मैं यहाँ पे एक टावर बनाने वाला हूँ, यहाँ पे मैंने एक टावर बना दिया, ठीक है जी। अब कह रहा है कि भाई at a point on a level ground, ground में एक पॉइंट है जहाँ पे एंगल ऑफ एलिवेशन बन रहा है, vertical tower to be such that its tangent is इतना, मुझे नहीं पता अभी मैं क्या करने वाला हूँ, देखिए ध्यान से, to be such that its tangent is five by twelve. अभी मुझे कुछ पता नहीं चल रहा है कि मैं कहाँ पे फाइव बाई ट्वेल्व रखूँ, मुझे नहीं पता। On walking 192 metre towards the tower, अब मुझे समझ में आ चुका है। देखो यहाँ से यहाँ तक अगर मैं one ninety two, one ninety, two metre चला, देखो अगर मैं यहाँ से यहाँ तक 192 मीटर टूवर्ड्स the tower चला तो दो angle is to be found three by four. तो यहाँ से जो एंगल बन रहा है, अब मेरे को समझ में आ चुका है कि यहाँ से जो एंगल बन रहा है वो जो थीटा है वो कितना है, थ्री बाई फोर है, tan, tangent theta, tan theta three by four है। तो ऑब्वियस ही बात है अगर यहाँ पे थ्री बाई फोर है तो यहाँ पे कितना रहा होगा, ऑब्वियस सी बात है यहाँ पे रहा होगा टेन थीटा कितना रहा होगा, फाइव बाई ट्वेल्व रहा होगा, ठीक है। अब बच्चों बोल रहा है find the height of the tower, इसकी टावर की हाइट निकालनी है। तो देखो इसको मैं ले लेता हूँ ए बी सी डी, ठीक है। और मैंने आपको हमेशा बताया कभी भी ऐसे क्वेश्चन आते हैं तो सबसे पहले आप छोटे वाले को सॉल्व किया करो। तो देखो मैं यहाँ पर करता हूँ, in triangle A B C भी लिख लिया करो, है ना। In triangle A B C tan theta equals to perpendicular upon base, तो परपेंडिकुलर है मेरे पे ए बी और बेस है मेरे पे बी सी, ठीक है जी। तो टेंजेंट थीटा इस पे थ्री बाई फोर है, तो देखो three by four equals to A B upon B C, ठीक है। ओह, चलो जी, तो मैं एक काम करता हूँ, इस बी सी को इधर खरीद फेंक देता हूँ, ठीक है। तो ये हो जाएगा हम पे, आगे मैं लिखता हूँ तो होगा three B C equals to four A B और बी सी हो जाएगा मेरे पे four A B upon three. तो देखो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, जो बी सी आया मेरे पे ये कितना है, four A B upon three, ठीक है, ये याद रखना है आपको, तो इसलिए मैंने इसको बॉक्स पे एक रख दिया है। तो बी सी कितना हो गया, four A B upon three, ठीक है जी। अब मैं इस पूरे वाले को लेता हूँ, तो देखिए इस पूरे वाले को अगर मैं लेता हूँ तो in triangle A B D है ना बच्चों, ए बी डी। तो देखो यहाँ पे मैं अगर टेंजेंट का फॉर्मूला लगाता हूँ तो टेन थीटा कितना होता है बच्चों, परपेंडिकुलर अपॉन बेस। यहीं पे मैं आगे लिखता हूँ परपेंडिकुलर इस केस में मेरे पे बच्चों कितना है, ए बी है, और बेस कितना हो गया बच्चों, D C plus C B. तो देखो D C plus C B. अब देखो टेन थीटा यहाँ पे क्या था बच्चों, फाइव बाई ट्वेल्व, तो मैं यहाँ लिख लेता हूँ five by twelve equals to A B, तो मेरे पे बच्चों ए बी ही रहने वाला है, और डी सी कितना है बच्चों मेरे पे वन नाइन्टी टू। तो देखो यहाँ पे मैं लिख लूँगा one ninety two plus C B, ठीक है। अब यहाँ पे देखो बच्चों बी सी या फिर सी बी एक ही तो बात है, तो और B C plus B C या सी बी एक ही तो बात है, है ना। तो मैं इस, इस बी सी या सी बी के जगह मैं four, four A B upon three लिख सकता हूँ। तो देखिए मैं यहाँ पे इसको लिखता हूँ तो ये हो जाएगा बच्चों। देखिए पहले ना मैं एक काम करता हूँ, इस पूरे को बी सी के जगह मैं सी, सी बी के जगह मैं बी सी लिख लेता हूँ ताकि आप कंफ्यूज ना हो। Five upon twelve equals to A B upon one ninety two plus B C, है ना। इसको मैं अभी मैं वैल्यू पुट नहीं कर रहा, अभी मैं इसको पूरा क्रॉस मल्टीप्लाई करता हूँ। तो देखो five one ninety two plus B C equals to twelve A B, ठीक है जी। अभी मैं नहीं करता वैल्यू पुट, तो ये हो जाएगा, आ, इसको मैं मल्टीप्लाई करता हूँ तो ये कितना हो जाने वाला है बच्चों, ये होगा आपका फाइव टू जा टेन, फाइव नाइन जा फोर्टी फाइव, फोर्टी सिक्स और फाइव वन जा five, six seven eight nine plus five B C equals to twelve A B, ठीक है जी। अब बच्चों ये है प्लस में, एक काम करता हूँ मैं इस पूरे को उठा के इधर फेंक देता हूँ, है ना। तो देखिए इस पूरे को उठा के मैं यहाँ फेंकता हूँ तो ये हो जाएगा five B C equals to twelve A B minus nine nine sixty, right, nine sixty minus nine sixty आ गया। अब इस फाइव बी सी के जगह, अब बी सी के जगह मैं क्या करता हूँ बच्चों, ये ये रख देता हूँ, ठीक है, इसकी वैल्यू रख देता हूँ। देखो ये इक्वेशन वन हो गई और ये मेरी इक्वेशन सेकेंड हो गई। तो putting equation, putting in equation second what we get. तो मैं इसको आगे वाले क्वेश्चन में करता हूँ बच्चों, आगे पेज मुझे निकालना पड़ेगा, है ना। तो देखिए यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ five B C equals to twelve A B minus nine sixty, ठीक है। और यहाँ पे बी सी की जो वैल्यू है वो four A B upon three है ना, तो मैं यहाँ पे इसको भी लिख लेता हूँ B C equals to four A B upon three, right. तो अब मैं इसको यहाँ पे सॉल्व करता हूँ फर्दर, ठीक है जी। तो देखिए तो बी सी की जगह मैं लिख सकता हूँ four A B upon three, तो यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ बी सी की जगह, तो ये जगह four A B upon three equals to twelve A B minus nine sixty, ठीक है। तो ये हो जाएगा बच्चों कितना, ये हो जाएगा आपका, अ, twenty A B upon three equals to twelve A B minus nine sixty, ठीक है। इस माइनस नाइन सिक्सटी को मैं इधर फेंकूंगा, ये हो जाएगा प्लस का, ये हो जाएगा माइनस का, तो ये हो जाएगा बच्चों, देखते हैं, ये हो जाएगा, अ, nine sixty equals to twelve A B minus, uh, two twenty A B upon three. मैं इसका एलसीएम लेता हूँ तो हो जाएगा थ्री टू जा सिक्स, थ्री वन जा थ्री, माइनस ट्वेंटी ब्रैकेट में A B equals to nine sixty, ठीक है। तो ये हो जाएगा बच्चों नाइन सिक्सटी इक्वल्स टू, ये हो जाएगा बच्चों sixteen, hmm, sixteen A B upon three, ये थ्री मैं इधर फेंकूंगा तो ये हो जाएगा nine six zero into three upon sixteen equals to A B. तो देखो यहाँ पे मेरे पे ए बी आ चुका है। अब देखिए ए बी आ गया है मेरे पे, तो मैं कहाँ है वो, हम्म, ए बी, यही चाहिए था मुझे, हाइट ऑफ द टावर चाहिए थी, बस इसको सॉल्व कर देते हैं और मेरा आंसर आ जाने वाला है। चलो देखते हैं हो रहा है कि नहीं हो रहा सॉल्व। तो ये होगा, आ, हाँ, फोर से फोर फोर जा सिक्सटीन, ठीक है, आ, फोर टू जा एट, फोर फोर जा सिक्सटीन, जीरो, ठीक है। हम्म, ये हो जाएगा टू टू जा टू वन जा टू टू जा ज़ीरो, फिर हो जाएगा टू सिक्स जा सिक्सटी, ये हो जाएगा बच्चों वन एटी मीटर। तो जो मेरा ए बी है वो मेरा वन एटी मीटर हो गया। तो बच्चों ज़रूरी नहीं है कि आपके जो टीचर ने कराया है वैसे ही करना है, आप जै जो आपका मन है आप वैसे ही करो, और जो आपको बहुत मज़ा आने वाला है जो अपने मन से करा करो, जो भी करते हो, मतलब प्रैक्टिस करो, कोई बात नहीं है, अब गलत भी हो कोई दिक्कत की बात नहीं है। मेन ये नहीं है आपके नंबर्स से नहीं, आपकी नॉलेज बढ़नी चाहिए, राइट। चलो नेक्स्ट करते हैं आप।